फ्रेंड राहुल जायसवाल। जी हाँ दोस्तों, फिर से एक बेहतरीन बायोलॉजी का लेक्चर वीडियो में लेकर आ चुका हूं और आज हम 11th standard के स्टूडेंट्स के लिए बायोलॉजी का चैप्टर नंबर टू, एक नया चैप्टर ऑलरेडी हमने शुरुआत किया हुआ है दोस्तों, जिसका नाम है chapter number two systematics of living organism, और इस चैप्टर का हम लाए हैं आपके लिए लेक्चर नंबर थ्री। जी हाँ दोस्तों, तीसरा लेक्चर है और बहुत ही खूबसूरत चैप्टर है जिसमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पूरे क्लासिफिकेशन और पूरा सिस्टमैटिक्स टैक्सोनॉमिक जो पूरा क्लासिफिकेशन है इसके बारे में पूरा पढ़ा जाएगा। और आज तीसरा लेक्चर है, दो लेक्चर ऑलरेडी कंप्लीट किए इस चैप्टर के और इसके पहले चैप्टर नंबर वन जो हमारा लिविंग वर्ल्ड है उसको भी कंप्लीट किया है। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको बायोलॉजी पढ़ने में मेरे से काफी ज्यादा मजा आ रहा होगा। साथ ही में साइमल्टेनियसली आपको मैथ्स वन, मैथ्स टू के लेक्चर्स मिल रहे होंगे, फिजिक्स के लेक्चर्स, केमिस्ट्री के लेक्चर्स भी बहुत जल्दी आपको हमारे चैनल के ऊपर देखने मिल जाएंगे। तो आप बस हमारे चैनल के थ्रू पढ़ाई करते रहो, अच्छे तरीके से प्यार देते रहो और जितना हो सके कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करते रहो। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। तो आज देखो वीडियो जो होने वाला है इसमें प्योर हम बात करने वाले हैं यूनिट्स ऑफ क्लासिफिकेशन की। जैसे कि आप जानते हैं यार, हमने जो हमारा जितने भी टाइप के प्लांट्स या फिर एनिमल्स को जो हम इमेजिन करते हैं या फिर जब सोचते हैं क्या दुनिया में हम बोलते हैं कि करोड़ों टाइप के प्लांट्स है, लेकिन ये जो करोड़ों टाइप के प्लांट्स जो बोलते हैं, करोड़ों टाइप्स, तो टाइप्स मतलब क्या होता है, ये क्लासिफिकेशन है, यानी कि इसमें बहुत सारे कैटेगरी होंगे। जैसे हम ह्यूमन बीइंग है तो ह्यूमन बीइंग एक्चुअली कौन है, मैमल्स है, लेकिन मैमल्स दुनिया में सिर्फ एक ही है क्या? ह्यूमन बीइंग मैमल्स है, करेक्ट है। आपने दसवीं में एक एनिमल क्लासिफिकेशन करके एक चैप्टर पढ़ा होगा दसवीं में, अगर आपको याद होगा तो उसमें पूरा किंगडम एनिमलिया को एक्सप्लेन किया गया है, करेक्ट है। तो आपने उसमें दस प्रकार के, उसमें हमने नॉन कॉर्डेटा, फिर कॉर्डेटा कैटेगरी का हमने बहुत सारी चीज देखी थी। कॉर्डेटा के अंदर बहुत सारे क्लास थे, डिविजन्स थे, फाइलम, सब फाइलम, ऐसे कई सारी चीज देखी थी। यानी कि कहीं ना कहीं आप देखोगे कि जो क्लासिफिकेशन होता है उसके अंदर भी क्लासिफिकेशन होता है, फिर उस क्लासिफिकेशन के अंदर भी होता है, और उस क्लासिफिकेशन के क्लासिफिकेशन के अंदर भी एक क्लासिफिकेशन होता है। यानी कि इतने टाइप्स में हम जब जाते हैं, ठीक है, तब जाके बनता है इतने विभिन्न प्रकार के एनिमल्स या फिर प्लांट्स। यानी कि जो यूनिट होता है क्लासिफिकेशन का, ये बहुत अलग-अलग तरीके से हो सकता है और वो हम आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम अगर हम बात करें कि जो सबसे छोटा यूनिट होता है क्लासिफिकेशन का, सबसे छोटा यूनिट, सबसे पहला यूनिट अगर मैं बोल सकता हूं वो होता है दोस्तों स्पीसीज। क्या होता है? स्पीसीज होता है, उसको हम लोग बोलते हैं स्पीसीज। तो स्पीसीज क्या है? It is the rank below the genus. Genus जो होता है उसके पहले होता है या फिर उससे छोटा होता है। अब आप बोलोगे सर जीनस क्या होता है? तो जीनस क्या होता है, स्पीसीज क्या होता है, ये सब चीज जानने के पहले आपको मैं एक चार्ट बताना चाहता हूं। एक चार्ट है मेरे पास, वो डिस्प्ले करना चाहता हूं और इससे आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा। तो हमारा नेक्स्ट जो स्लाइड यहाँ पे आ, आ, लेकर आया हूं मैं, यहाँ पर आपको एक छोटा सा चार्ट नजर आ रहा है, बाकी चीजें हम एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन ये पहले चार्ट के ऊपर आप नजर डालो। ये चार्ट क्या बोलता है, ये बता रहा है सबसे पहले कैटेगरी, ये सबसे पहले आपको क्या बता रहा है, कैटेगरीज बता रहा है। दूसरा यहाँ पे आप देख रहे हो टैक्सॉन, टैक्सॉन का मतलब क्या होता है, जैसे मैंने बोला क्लासिफिकेशन, ठीक है, ये क्या बता रहा है आपको, क्लासिफिकेशन बता रहा है। और अगेन यहाँ पे भी आप देख सकते हो क्लासिफिकेशन बता रहा है, करेक्ट है। लेकिन ये जो क्लासिफिकेशन आप देख पा रहे हो, यहाँ पे दो हिस्सों में क्लासिफिकेशन डिवाइड है। यहाँ पे आप जो क्लासिफिकेशन देख रहे हो ये एक प्लांट्स का क्लास, क्लासिफिकेशन है। इसमें जो एग्जाम्पल हम ले रहे हैं वो ले रहे हैं हिबिस्कस का। जो हिबिस्कस होता है ना, आप जानते हैं हिबिस्कस, ठीक है, हिंदी में उसको गुलहर बोलते हैं शायद, क्या अड़हुल की गुड़हल को ऐसे कुछ तो बोलते हैं हिंदी में, उसका फूल होता है, रेड कलर का फूल होता है, भगवान को चढ़ाते हैं हम लोग, करेक्ट है, ये आप जानते होंगे हिबिस्कस। वैसे दूसरा यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन आप जो देख पा रहे हो यहाँ पे, ये है एक एनिमल का क्लासिफिकेशन। किसका क्लासिफिकेशन है? ये एक एनिमल है और एनिमल हम ले रहे हैं कोबरा। कोबरा सांप आप पता ही है, स्नेक, कोबरा, कोबरा पता ही है ना, तो उसका क्लासिफिकेशन देख रहे हैं। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा नजर डालो कि यहाँ पे कैटेगरी बता रहा है। कैटेगरी क्या है यहाँ पे देख पा रहे हो आप, किंगडम देख पा रहे हो, किंगडम के बाद डिवीजन फाइलम है, क्लास है, सब क्लास है, स्पीसीज सॉरी सीरीज है, ऑर्डर है, फैमिली है, जीनस है, स्पीसीज है। तो जैसे मैंने बोला आपको पहले स्लाइड में क्या बोला आपको कि सबसे छोटा और सबसे पहला स्पीसीज क्या होता है, सबसे पहला चीज क्या होता है क्लासिफिकेशन में, यूनिट क्या होता है, स्पीसीज होता है। तो आप देखोगे सबसे नीचे स्पीसीज लिखा हुआ है। ये क्यों लिखा हुआ है, थोड़ा सा अगर मैं आपको बताने की कोशिश करूं यहाँ पे कि सबसे छोटा जो है वो स्पीसीज है। क्यों है? क्योंकि ये हमें बताता है कि अगर हम किसी चीज को या फिर प्लांट को या फिर एनिमल्स की अगर मैं बात करूं, उसको क्लासीफाई करने के बारे में जब सोचते हैं तो पहला जो क्लासिफिकेशन होता है वो होता है स्पीसीज का। यानी कि जैसे कि एग्जांपल के तौर पे कि कोई भी एक जानवर हो सकता है, अब उससे मिलता जुलता कोई और जानवर है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये दूसरे स्पीसीज का है। खासकर जब हम लोग डॉग की बात करते हैं, डॉग बोलते हैं ना, अरे तेरा कौन सा ब्रीड है, बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं, हाँ मेरे पास पोमेरियन है, अरे मेरे पास तो जर्मन है, ठीक है ना, जर्मन शेफर्ड है, मेरे पास पिटबुल है, करेक्ट है, हम लोग बोलते हैं ऐसा। तो ये क्या है, स्पीसीज है, उसके उसकी नस्ल है। नस्ल बोलते हैं ना हम लोग, ये अलग नस्ल का है, ये अलग जाति का है, ऐसा बोलते हैं ना, डॉग में, कैट्स में, अलग अलग जानवर में, अलग अलग प्लांट्स में, लेकिन उनमें भी कुछ सिमिलैरिटीज होती है, उनके क्लासिफिकेशन के ऊपर भी बहुत सारे क्लासिफिकेशन होते हैं। तो यही हम बारीकी से पढ़ेंगे, यानी स्पीसीज के ऊपर का क्लासिफिकेशन होता है जीनस, जीनस के ऊपर का फैमिली, फैमिली के ऊपर का ऑर्डर, फिर स्पीसीज, फिर सब क्लास, फिर क्लास, फिर division and last but not the least kingdom होता है। तो ये हम लोग रिवर्स ऑर्डर में, यानी स्पीसीज से लेके जीनस, फैमिली, ऑर्डर, सीरीज, ऐसे करते करते हम लोग कहां तक आएंगे, किंगडम तक आएंगे और आपको पूरा क्लासिफिकेशन बताने वाले हैं। लेकिन इसके पहले यहां पे देख लो, सबसे पहले किंगडम, यहां किसके बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, हिबिस्कस के बारे में बात कर रहे हैं। तो हिबिस्कस का जो हमारा क्या है, कैटेगरी है, जो क्लासिफिकेशन है, वो कौन से किंगडम का है, हिबिस्कस एक फूल है, फूल क्या होता है, प्लांट होता है, तो ये किंगडम प्लांटे है। उसमें कौन सा कैटेगरी है, उसका डिवीजन क्या है, एंजियोस्पर्म है, पता है ना, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म हमने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है, करेक्ट है, नाइन्थ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा है। तो ये क्या है, एंजियोस्पर्म है। उसका क्लास क्या है, डाइकोटिलेडन। डाइकोटिलेडन मतलब उसके सीड्स दो कोटिलेडन्स होंगे, तो डाइकोटिलेडन, फिर पॉलीपेटाली, बहुत सारी पंखुड़ी होती है ना, तीन चार पंखुड़ी होती है, पॉलीपेटाली, फिर थर्माफ्लोरी, ठीक है ना, थैलामीफ्लोरे, फिर उसका मालवेलिस, उसका ऑर्डर मालवेलिस से फैमिली कहां से बिलोंग करते हैं, मालवसी, ये सब नाम है। हाँ, फैमिली मालवसी इसका फैमिली का नाम है, जैसे हमारे फैमिली का नाम है जायसवाल, आपके कुछ होगा, हम लोग एक नाम रखते हैं, वैसे ये क्या है, फैमिली मालवेसी है, जीनस इसका हिबिस्कस है और स्पीसीज क्या है, रोजा साइनेसिस। और एक और मजे की बात बताता हूं, ठीक है, एक और मजे की बात बताता हूं यहाँ पे आपको, देखो ध्यान से, कभी भी आपने सुना होगा कि हम लोग कोई भी पर्टिकुलर चीज का क्या रखते हैं, साइंटिफिक नेम रखते हैं, जो कि आगे हमारा टॉपिक आने वाला है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग नॉमेनक्लेचर की बात करेंगे, जिसमें कॉमन नेम क्या होता है, साइंटिफिक नेम क्या होता है, ये सब चीज डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा हिंट देके रखता हूं, कभी भी याद रखना कि ये जो जीनस होता है और जो स्पेसीज होता है, इन दोनों के नाम को अगर कंबाइन कर देंगे तो वो बन जाता है साइंटिफिक नेम। जैसे कि हिबिस्कस पढ़ रहे हैं हम लोग अभी, हिबिस्कस। तो हिबिस्कस का नाम क्या हो जाएगा, जीनस क्या है उसका हिबिस्कस, स्पेसीज क्या है रोजा साइनेसिस। तो एक्चुअल में हिबिस्कस जो प्लांट है उसका कॉमन नेम तो हिबिस्कस है, लेकिन उसका साइंटिफिक नेम क्या बन जाएगा, हिबिस्कस रोजा साइनेसिस। क्या बन जाएगा, हिबिस्कस रोजा साइनेसिस। दोनों को जोड़ देना, हिबिस्कस रोजा साइनेसिस बन गया मेरा साइंटिफिक नेम ऑफ हिबिस्कस। वैसे दूसरा कौन है, नेक्स्ट कॉलम में कौन है, कोबरा। ठीक है, तो कोबरा के बारे में पढ़ेंगे। तो कोबरा कौन है, किंगडम क्या है, एनिमल है, कोबरा सांप है ना, एनिमल है ना, तो किंगडम क्या है, एनिमलिया। डिवीजन क्या है उसके लिए, कॉर्डेटा। कॉर्डेटा मतलब उसके पास एक रीढ़ की हड्डी होती है, रीढ़ की हड्डी मतलब हमारे जैसी नहीं, लेकिन एक एक लाइनिंग्स होती है ना रीढ़ की हड्डी जैसी, करेक्ट है, देखा है आपने सांप में, तो कॉर्डेटा है। फिर क्लास क्या है, रेप्टाइल, रेप्टिलिया है ना, वो रैंक के जाता है, रेप्टाइल है क्लास उसका। सब क्लास क्या है, डायप्सिडा, ठीक है, सीरीज उसका नहीं है। ऑर्डर क्या है, स्क्वैमेटा है। फैमिली उसका एलाप्डी है, जीनस उसका नाजा है और स्पेसीज भी उसका नाजा है। अब यहां पे जैसे मैंने बोला कि कोबरा जो है, ठीक है, कोबरा जो है इसका साइंटिफिक नेम अगर कोई पूछेगा आपको तो जीनस मुझे पता है क्या है, स्पेसीज, जीनस नाजा है, स्पेसीज भी नाजा है, तो जीनस और स्पेसीज को जोड़ना होता है साइंटिफिक नेम मतलब, तो scientific name of the cobra will be, will be Naja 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 Naja, गाना है ना एक, ठीक है, तो Naja Naja will be my scientific name of the cobra. तो if anybody ask you what is the scientific name of hibiscus, you can say easily hibiscus का साइंटिफिक नेम है क्या, रोजा, हिबिस्कस रोजा साइनेसिस। कोबरा का क्या है, नाजा नाजा, ठीक है। वैसे बहुत सारे प्लांट्स होते हैं, मैंगो का है मैंगीफेरा इंडिका, नीम का है अजादिरच्ता इंडिका, एंड ऐसे कई सारे प्लांट और एनिमल्स के आप रिसर्च करो, आपको बहुत अच्छा लगेगा। एंड अगर आपको चाहिए तो हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे जिसमें हम अलग अलग एनिमल्स और अलग अलग प्लांट्स के साइंटिफिक नेम को आपको बताएंगे, करेक्ट है। क्या आपको चाहिए, कमेंट me in the comment box, ठीक है। अब आ जाते हैं जो हमारा स्टार्टिंग का टॉपिक चल रहा था, ये तो आपको समझ ही आ गया बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है, दो एग्जांपल्स के थ्रू मैंने बता दिया। लेकिन अब यहाँ पे एक और चीज समझो कि जैसे मैंने बोला कि species is the smallest, smallest क्या है, एक यूनिट है क्लासिफिकेशन का, किसके बिलो है, just below the genus, genus के बिलो है, यानी कि स्पेसीज सबसे पहले था, उसके ऊपर आप देखोगे तो जस्ट जीनस आता है, ठीक है। अब ये कंसीडर किया जाता है, it is considered as the basic unit of classification, क्योंकि सबसे छोटा यही है। अगर मुझे बताना है कि ये इसका क्लासिफिकेशन, तो मैं बताऊंगा ये इसका स्पेसीज है, करेक्ट है। तो स्पेसीज के हिसाब से सबसे बेसिक यूनिट है। और इसमें बता दूं कि ये जो स्पेसीज होता है ये इंडिविजुअल है। इंडिविजुअल मतलब क्या होता है, इससे और छोटा कोई चीज नहीं हो सकता। मतलब मैंने क्लासिफिकेशन जो किया वो स्पीसीज से छोटा क्लासिफिकेशन नहीं हो सकता, मतलब स्पीसीज तक आके मुझे क्लासिफिकेशन में रुकना पड़ेगा, ठीक है। ये एक स्टेबल यूनिट है, इससे और छोटा यूनिट नहीं हो सकता। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि किलोमीटर है, किलोमीटर से छोटा क्या हो जाएगा, आ, मीटर हो जाएगा, मीटर से छोटा सेंटीमीटर हो जाएगा, सेंटीमीटर से छोटा मिलीमीटर हो जाएगा, मिलीमीटर से छोटा माइक्रोमीटर हो जाएगा, फिर पिकोमीटर हो जाएगा, सॉरी फिर आपका माइक्रोमीटर के बाद नैनोमीटर हो जाएगा, नैनोमीटर के बाद क्या हो जाएगा, वो पिकोमीटर हो जाएगा। पिकोमीटर से छोटा कोई यूनिट नहीं होता है। वैसे सेम उसी प्रकार ये जो नाम है, क्या नाम है, स्पीसीज, इससे छोटा कोई यूनिट नहीं है सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के अंदर, टैक्सोनॉमिकल हायरार्की में इससे छोटा क्लासिफिकेशन नहीं है। लेकिन according to the modern taxonomy, जो हमारा मॉडर्न तरीके का क्लासिफिकेशन है, उसमें एक चीज बोला गया है कि आजकल ना स्पीसीज में भी एक छोटा सा क्लासिफिकेशन हो रहा है जिसको हम लोग बोलते हैं सब स्पीसीज। क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको बोलते हैं सब स्पीसीज, यानी कि कुछ ऐसे भी एनिमल्स या फिर प्लांट्स पाए गए हैं जिसमें स्पीसीज में भी हम उसको और छोटा क्लासीफाई कर सकते हैं, जो कि होगा सब स्पीसीज। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि स्पीसीज क्या होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हम लोग कंसिडर कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बता दूं कि मैंगो, ये जो मैंगो है ना, मैंगो, इसका साइंटिफिक नेम की अगर मैं बात करूं, इसका होता है दोस्तों Mangifera, Mangifera indica, Mangifera indica इसका साइंटिफिक नेम है। वैसे दूसरा एक और प्लांट ले रहा हूं जिसका नाम है नीम, इसका नाम क्या होता है, साइंटिफिक नेम होता है अजादिरचता, अदादिरचता इंडिका, ठीक है ना। अब आप यहां पे दोनों एक चीज नोटिस अगर आप कर पा रहे होंगे तो यहां पे इंडिका दिख रहा है स्पेसीज में, यहां पे भी इंडिका, ये स्पीसीज होता है ना, ये जीनस होता है, ये स्पीसीज होता है ना साइंटिफिक नेम है, जीनस और स्पीसीज मिलकर बनाते हैं साइंटिफिक नेम। तो ये जीनस होगा, ये स्पीसीज होगा, ये जीनस होगा, ये स्पीसीज होगा। तो दोनों ही कैटेगरी में आप देखोगे तो दोनों का ही स्पीसीज जो है वो क्या है दोस्तों, सेम है। तो मैं क्या बोल सकता हूं, मैं क्या बोल सकता हूं कि जो मैंगो का ट्री है और जो नीम का पेड़ है, मैंगो ट्री है नीम ट्री, ये दोनों क्या होंगे, दोनों सेम स्पीसीज के हैं, दोनों सेम प्रजाति के हैं। लेकिन प्लांट देखो कितने अलग अलग है। एक मैंगो है जो हमें फ्रूट देता है और एक नीम है जो हमें कड़वापन देता है, करेक्ट है, लेकिन काम का तो आता ही है। लेकिन दोनों के दोनों क्या है, स्पीसीज सेम है, एक ही जाति के हैं दोनों, एक ही प्रजाति के प्लांट्स है। सोचो, ये आपने कभी सोचा है क्या? तो ये हमें इससे पता चलता है, क्लियर है। तो इससे हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं कि यार देखो मैंगो और नीम हो सकता है भाई बहन हो, या फिर भाई भाई हो, या फिर बहन बहन हो। <laughs> करेक्ट है, समझ में आ रहा है, क्लियर है। अब आगे बढ़ जाते हैं, चलो अब जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लासिफिकेशन। अब आ जाता है स्पीसीज के जस्ट ऊपर, आप देखोगे स्पीसीज के जस्ट ऊपर आ जाता है जीनस। तो जीनस हमारा जस्ट क्या होता है, it is larger than the species, यानी स्पीसीज के ऊपर और क्लासिफाई करना है मुझे तो वो आ जाएगा जीनस। अब जीनस क्या है, it is close morphological characters. Genus हमें बताता है कि जो भी मॉर्फोलॉजिकल, मॉर्फोलॉजिकल मतलब क्या होता है, एक्सटर्नल कैरेक्टर्स, बाहर से वो दिखने में कैसा दिख रहा है, that is known as the morphological characters. तो वो क्लोज रिसेम्बलेंस बताता है, एक क्लोजली अगर किसी का सेम है, जैसे कि आ, मेरा शक्ल आप देखो और समझ लो मेरे भाई का शक्ल देख लो, मेरे फादर का शक्ल देख लो, थोड़ा बहुत मैच करेगा, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि यार इनका जो एक्सटर्नल कैरेक्टर्स है, जो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स है, वो सेम सेम है, ऐसा होता है ना। सेम उसी प्रकार यहाँ पे जो भी प्लांट्स एनिमल्स होंगे उनके जो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर सेम रहेंगे तो वो सेम जीनस से बिलोंग करेंगे। बट एक और चीज है कि ये इंटरब्रीड नहीं करते, ये ऐसे जानवर होते हैं या फिर ऐसे प्लांट्स होते हैं, ये आपस में ही ब्रीडिंग नहीं कर पाएंगे। ब्रीडिंग मतलब रिप्रोडक्शन करना, ठीक है, रिप्रोडक्शन आपस में नहीं कर पाएंगे, ये चीज ध्यान में रखना। एग्जाम्पल क्या है जीनस के, टाइगर, लायन। अब आप देखोगे टाइगर अलग होता है, लायन अलग होता है, टाइगर बाघ होता है, लायन शेर होता है। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि ये दोनों का जो जीनस है वो सेम है, टाइगर और लायन ये दोनों का जो जीनस है सेम है, स्पेसीज अलग अलग है। टाइगर का स्पेसीज अलग है, टाइगर की जाति अलग है और लायन की जाति अलग है, लेकिन जो जीनस है वो क्या है, सेम है, यानी कि it is belong to same genus. और वो जीनस का नाम क्या है, पैंथेरा। ये लोग कौन है, पैंथर्स है, पैंथेरा है। तो पैंथेरास में टाइगर, लायन, लेपर्ड वगैरह ये सब आ जाते हैं। ये इसका क्या है, जीनस है, याद रखना। ये पैंथेरा क्या है, लायन टाइगर का जीनस है, स्पेसीज नहीं है, जीनस है, ये चीज याद रखना। करेक्ट है, क्लियर है। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट हमारा आएगा क्या आएगा, देखो स्पीसीज हो गया, जीनस हो गया, जीनस के बाद आएगा फैमिली। तो फैमिली देखते हैं, फैमिली की बात करते हैं यार, सबके पास फैमिली होती है, मेरे पास भी फैमिली, आपके पास भी फैमिली है, बहुत मजा आता है फैमिली के साथ रहने में। लेकिन मैं आपको बता दूं जीनस के जस्ट ऊपर अगर मैं हायर रैंक की बात करूं तो वो होता है दोस्तों मेजर टैक्सोनॉमिक रैंक, जिसका नाम है फैमिली। ये एक मेजर बताता है फैमिली। जैसे हम लोग बोलते हैं ना मेरा एक परिवार है, तो मेरे परिवार में कौन है, मेरे फादर मदर, मेरे भाई बहन, ठीक है, मैं हूं, ये मेरा फैमिली है।
ठीक है, लेकिन हो सकता है किसी और की भी फैमिली हो, करेक्ट है। तो फैमिली हमें क्या बताता है, एक साथ मिलने का ये बताता है। अब मेरे फादर की एक फैमिली थी जिसमें मैं था, हो सकता है मेरी शादी हो जाए, मतलब कभी ना कभी तो होगी ना, ठीक है ना, शादी हो जाए तो मेरी भी एक फैमिली हो जाएगी, तो वो फैमिली अलग हो जाएगी, करेक्ट है। तो इस प्रकार से फैमिली होती है। ये क्या बताता है, it represents a group of closely related genera, यानी कि जो जो एनिमल्स या फिर जो जो प्लांट्स के जो जीनस सेम है वो इस फैमिली में बिलोंग हो जाएँगे। जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे है एग्जांपल हिबिस्कस और गॉसिपियम। हिबिस्कस और गॉसिपियम ये ऐसे प्लांट्स है जिनका जो जीनस होगा, क्या जीनस जो होगा वो भले ही अलग अलग होगा, लेकिन इनकी जो फैमिली होगी वो सेम होगी, जिसका नाम है मालवसीए। ये जो मालवसीए जो नाम की फैमिली है जिसका नाम है मालवसीए, उसी के अंदर आ जाते हैं। जैसे कि मेरे फादर हैं, जैसे मेरे फादर है, लेकिन मेरे फादर के दो लड़के हैं, एक मैं हूँ और एक मेरा छोटा भाई रोहन है, ठीक है। लेकिन मेरे फादर जो है ना वो तो दोनों के लिए सेम है, मेरी फैमिली अलग होगी जब मैं शादी करूँगा, मेरे भाई जब शादी करेगा तो उसकी फैमिली भी अलग हो जाएगी। मतलब मेरा जीनस अलग, ठीक है, मेरा जीनस अलग, मेरे भाई का जीनस अलग, करेक्ट है, लेकिन मेरे फैमिली तो एक ही है, मेरे फादर के अंडर में आता है। तो वैसे ही सेम यहाँ पे जो हिबिस्कस गॉसिपियम है ये सेम फैमिली में बिलोंग करते हैं जिसका नाम है मालवसी है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एक और एग्जांपल है, समझ लो कैट, बिल्ली आप जानते हो, cat also belong to the family of leopard, tiger, lion. Leopard, tiger, lion ये इनकी फैमिली है। लेपर्ड, टाइगर, लायन ये एक फैमिली में बिलोंग करते हैं और ये फैमिली का नाम है फेलिडे। फेलिडे नाम है, याद रखो ये सब नाम बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये आपको लग रहा होगा सर इलेवंथ स्टैंडर्ड क्या जरूरत है, लेकिन आप जब ट्वेल्थ में जाओगे तो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता रहेगा, आपको नीट वगैरह के लिए बहुत काम में आने वाला है ये सब चीज। इतना बारीकी से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इतना टाइम जाता है, ये सब चीज पहले लिख के ला रहा हूँ दोस्तों। सोचो आपका टाइम कितना बचा रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं डायरेक्ट लेक्चर में ये सब चीज लिखता तो जब जहाँ पे आपको पंद्रह मिनट का ये जो लेक्चर मिल रहा है हो सकता है वो आधे घंटे एक घंटे का मिल जाए लेक्चर, लेकिन मैं आपका टाइम बचाना चाहता हूँ, इसके लिए रिकॉर्डेड वीडियोस देता हूँ ताकि आप जब चाहे जब मर्जी आप रात को खोलो सुबह खोलो, वैसे ही फ्रेश वीडियोस आपको देखने मिलेंगे और आप जब चाहे अपना कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर कर सकोगे। यही हमारा मकसद है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो कैट है, जो बिल्ली है, मांजर, मांजर म्हणतात ना, तो कॅट आणि लेपर्ड, टायगर, लायन हे सगळे काय आहे, हे सगळे काय आहे, it belongs to the family of Felidae. तो फैमिली फेलिडे क्या है, फैमिली है, उसका फैमिली है फेलिडे, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे इसका मतलब कहीं ना कहीं जो कैट है ये तेंदुआ, टाइगर, लायन के फैमिली से बिलोंग करती है और इसीलिए दोनों का शक्ल थोड़ा बहुत मिलता जुलता है। आप देखो शेर को देखो, टाइगर को देखो और बिल्ली को देखो, थोड़ा बहुत ऐसा लगेगा कि यार बिल्ली और शेर चचेरी मौसी, क्या तो एक डायलॉग है ना, मेरे को तो याद नहीं है, लेकिन ऐसे कुछ तो लोग बोलते हैं, ठीक है ना, ऐसा बोलते हैं ना। तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में लिंक है। लिंक क्या है कि इनकी फैमिली सेम है जिसका नाम है फेलिडे, करेक्ट है। वैसे ही एक और होता है डॉग, डॉग की फैमिली जो होती है वो कैनिडे होती है, हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन दूसरा जो चीज है, अब ये फैमिली आपको समझ में आ गया। अब उसके बाद जो अगला टॉपिक है वो है ऑर्डर। फैमिली के जस्ट ऊपर जो होता है क्लासिफिकेशन वो होता है ऑर्डर, यानी कि it is just step above the family. Family के ऊपर भी कोई होगा, जैसे मेरे फादर थे, मेरे फादर के अंडर में हम दो लड़के हैं, मैं और रोहन छोटा भाई मेरा, ठीक है। लेकिन मेरे फादर के भी फादर होंगे, ठीक है ना, हर बाप का एक बाप होता है जिसको हम क्या कहते हैं, दादाजी कहते हैं, <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे हमारे दादाजी भी होंगे। वैसे इसी प्रकार फैमिली के ऊपर भी एक फैमिली होगी, फैमिली के ऊपर भी एक क्लासिफिकेशन होगा, उसका नाम क्या है, ऑर्डर।
अब ऑर्डर क्या करता है, it show the various few dissimilarities, यानी कि ऑर्डर में जो भी लोग रहेंगे या फिर जो भी प्लांट्स रहेंगे, एनिमल्स रहेंगे, इनमें डिसिमिलैरिटीज बहुत कम होते हैं, सिमिलैरिटीज ज्यादा होते हैं। क्या होते हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर में फैमिलीज ऑफ डॉग, डॉग की फैमिली का नाम है कैनिडे। जैसे मैंने बोला ना कि कैट की फैमिली जो लॉयन टाइगर बिलोंग करते हैं उसको फेलिडे बोलते हैं, वैसे डॉग की फैमिली को कैनिडे बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कैनिडे, ठीक है। वैसे कैट की फैमिली का क्या नाम है, फेलिडे। लेकिन ये जो डॉग है और जो कैट है, इनकी जो फैमिली है ना, ये डिफरेंट है। डॉग की फैमिली का नाम है कैनिडे, कैट की फैमिली का नाम है फेलिडे। ये दोनों अलग अलग है फैमिली, ये फैमिली अलग अलग है, ये फैमिली अलग अलग है, लेकिन ये बिलोंग करते हैं different but having the same order Carnivora, यानी कि ये दोनों फैमिली बिलोंग करती है ऑर्डर कार्निवोरा से। जैसे एग्जांपल के तौर पे मेरे दादाजी हैं, अब मेरे दादा की समझ लो दो लड़के थे, एक मेरे फादर और एक मेरे फादर के भाई होंगे। तो मेरे फादर से मैं हम, हमारी एक फैमिली बनी, लेकिन मेरे फादर के जो भाई होंगे, जो, जो कि मेरे चाचा होंगे समझ लो, उनकी भी एक फैमिली होगी। तो मेरी फैमिली अलग है, जो मेरे मतलब मेरे फादर की फैमिली अलग है, मेरे चाचा की फैमिली अलग है, लेकिन उनके ऊपर जो थे कौन थे, दादाजी, वो तो एक ही है ना, दोनों के, दोनों के एक ही है। सेम उसी प्रकार यहाँ पे चीज हो रहा है, यानी कि दोनों का ऑर्डर सेम है जो कि कार्निवोरा है, यानी कि जो डॉग है वो जो कैट है वो दोनों का ऑर्डर सेम है, कैट और डॉग का ऑर्डर सेम है, क्या है, कार्निवोरा, लेकिन दोनों के फैमिली अलग अलग है, एक की कैनिडी है, एक की फेलिडी है, ये आपको याद रखना है। क्लियर है, समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है दोस्तों? आगे बढ़े नेक्स्ट टॉपिक। अब देखो ये हो गया हमारा चौथा। अब नेक्स्ट यहाँ पे क्या है हमारा पांचवा क्लास, क्या नाम है, हाँ सॉरी क्लास, जो कि हमारा जो ऑर्डर हमने पढ़ा। अब ऑर्डर के ऊपर भी कोई होगा, जैसे मेरे फादर के जो पप्पा थे, अब उनके भी हो सकता है पप्पा हो या फिर उनके भाई हो, समझ में आ रहा है? ऊपर ऊपर हम लोग फैमिली ट्री इमेजिन करके आपको बहुत आसानी से मैं एक्सप्लेन कर पा रहा हूं, इसके लिए फैमिली ट्री ले रहा हूं मैं, ठीक है। तो उनके भी पप्पा होंगे, ठीक है। अब यहां पे ये क्लास क्या बता रहा है, it is the higher than order, मतलब ऑर्डर के भी हायर ऊपर जाओगे तो वो क्या रहेगा, मेरा क्लास रहेगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे ऑर्डर कार्निवोरा, जो हमने अभी अभी पढ़ा कि जो डॉग और कैट थे वो बिलोंग कर रहे हैं ऑर्डर कार्निवोरा से, ठीक है ना। तो समझ लो एक कैटेगरी है कार्निवोरा, ये ऑर्डर है, कार्निवोरा एक ऑर्डर है। वैसे दूसरा ऑर्डर है समझ लो प्राइमेट्स। अब ये दोनों ऑर्डर के ऊपर जो क्लास है, एक और जो यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन है जिसको हम लोग क्लास बोलते हैं, ये क्लास है मैमलिया। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैं भी मैमलिया हूं, एक चमगादड़ भी मैमलिया ही है, एक हाथी भी मैमलिया ही है, लेकिन है तो अलग अलग ना। मैं ह्यूमन बीइंग किधर, हाथी किधर, चमगादड़ बैट किधर, समझ में आ रहा है? तो उसी प्रकार प्राइमेट्स और यहां पे दूसरा जिसका नाम है कार्निवोरा, ये दोनों ऑर्डर तो है, अलग अलग ऑर्डर है, लेकिन इनकी जो क्लास है वो सेम है, जो कि मैमलिया। मैमलिया से ही निकल के आ रहे हैं लोग। मैमलिया एक कॉमन है, मैमलिया से ही निकल के एक बना प्राइमेट्स और एक बना क्या बना, कार्निवोरा। समझ में आया? समझ में आया? आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है डिवीजन फाइलम। अगला जो यूनिट है जिसको बोलते हैं डिवीजन या फिर फाइलम भी बोल सकते हैं। आपने फाइलम ये वर्ड सुना होगा दसवीं में, डिवीजन पहली बार सुन रहे होंगे, लेकिन कोई बात नहीं, बहुत ईजी है। तो डिवीजन या फिर इसको फाइलम भी बोल सकते हैं, डिवीजन या फिर फाइलम। तो ये क्या होता है, it is a compose of related classes, यानी क्लासेस के ऊपर जो यूनिट होगा, ये जो क्लासेस हमने पढ़ा क्लास, उसके ऊपर जो क्लासिफिकेशन होगा यूनिट का वो क्या होगा, डिवीजन होगा या फिर फाइलम होगा, करेक्ट है। तो एग्जाम्पल के तौर पर डिवीजन एंजियोस्पर्म, आपने नाम सुना है प्लांट्स में, तो एंजियोस्पर्म डिवीजन है। वैसे ही एंजियोस्पर्म के अंदर दो क्लास आ जाते हैं। एंजियोस्पर्म क्या है? डिवीजन है, यानी फाइलम मेरा क्या है? फाइलम या फिर डिवीजन क्या है? एंजियोस्पर्म। लेकिन एंजियोस्पर्म के अंदर दो क्लास आ रहे हैं जिसका नाम है मोनोकोटिलेडन, डाइकोटिलेडन, ये सुना होगा। तो मोनोकोटिलेडन, डाइकोटिलेडन, ये दोनों क्या है? ये दोनों क्लास है, लेकिन वो क्लास के ऊपर भी एक क्लासिफिकेशन है जिसका नाम क्या है? एंजियोस्पर्म। मतलब एंजियोस्पर्म से ही निकल के आए हैं मोनोकोटिलेडन और डाइकोटिलेडन। क्लियर है? समझ में आ गया? मजा आ गया। अब आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो कि होगा सब किंगडम, यानी डिवीजन फाइलम के ऊपर भी एक क्लासिफिकेशन होगा जिसको हम लोग बोलेंगे सब किंगडम। अब सब किंगडम क्या होता है? It is different divisions having same similarities from sub kingdom. यानी क्या बोल रहा है, समझो इस चीज को, इस चीज को थोड़ा बारीकी से समझो। क्या बोल रहा है कि डिफरेंट डिवीजन, अलग-अलग डिवीजन, अगर उनके पास कुछ सिमिलैरिटीज है तो वो क्या बना रहा है? सब किंगडम बना रहा है। मतलब इन शॉर्ट डिवीजन के ऊपर जो क्लासिफिकेशन होगा वो सब किंगडम होगा। एग्जांपल समझो कि समझ लो कि डिवीजन है जिसका नाम है एंजियोस्पर्म, एक डिवीजन है एंजियोस्पर्म, लेकिन मैं एक और डिवीजन ले रहा हूं जिसका नाम है जिम्नोस्पर्म। सुना है कि नहीं आपने नाम? तो एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म ये क्या है? डिवीजन है, लेकिन ये किससे बिलोंग करते हैं? उसके ऊपर वाले सब किंगडम से जिसका नाम है फैनेरोगैम्स। यानी फैनेरोगैम्स के अंदर आ जाते हैं दो कैटेगरी, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। करेक्ट है? समझ में आ गया? अब इनके ऊपर भी एक होगा, उसके ऊपर भी कोई होगा, तो इसके ऊपर सिर्फ एक ही हो सकता है जो कि आखिरी टॉपिक है हमारा, आखिरी यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन है, जिसको हम लोग बोलते हैं किंगडम। जैसे मैंने आपको बताया कि किंगडम क्या है, सबसे आखिरी पोजीशन में है, जो हमने स्पेसीज पढ़ा ना, जो हमने वो टे, टेबल पढ़ा हमने, यहाँ पे देखो सबसे लास्ट में कौन है, डिवीजन के ऊपर क्या है, किंगडम। तो किंगडम इज द लास्ट, इसके ऊपर और कोई यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन नहीं हो सकता। करेक्ट है? तो सेम यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे कि किंगडम क्या है, it is the highest taxonomic category, highest taxonomy है, इसके ऊपर और कोई क्लासिफिकेशन, टैक्सोनॉमी का हायरार्किकल क्लासिफिकेशन नहीं हो सकता, ये आखिरी है। एग्जांपल के तौर पे समझते हैं कि कोई सब किंगडम ले रहे हैं हम लोग, जैसे कि क्रिप्टोगैम और फैनेरोगैम। फैनेरोगैम तो अभी देखा हमने, तो क्रिप्टोगैम नॉन फ्लावरिंग प्लांट जिसको बोलते हैं और फैनेरोगैम जिसको फ्लावरिंग प्लांट बोलते हैं, करेक्ट है। ये दोनों को अगर मैं एक साथ लूं, ये दोनों कौन है, सब किंगडम है, लेकिन ये सब किंगडम के ऊपर भी किंगडम होगा, और वो किंगडम कहां से बिलोंग करते हैं, वो किंगडम बिलोंग करते हैं प्लांट से, क्योंकि प्लांट से ही तो निकला है ये जो किंगडम प्लांट ही है, इसमें से ही तो निकला होगा। कौन निकला होगा, एंजियोस्पर्म, सॉरी माफ करना, हाँ क्रिप्टोगैम और फैनेरोगैम। क्या निकला होगा, क्रिप्टो, क्रिप्टोगैम, ठीक है, एंड फैनेरोगैम, ये दोनों निकले होंगे। फिर फैनेरोगैम से कुछ निकले होंगे, फिर क्रिप्टो से कुछ निकले होंगे, ऐसे ऐसे करके निकल गए। लेकिन सबसे आखिरी में कहां तक पहुंच गए, किंगडम पे पहुंच गए, किंगडम प्लांटे जो कि है उसके अंदर में आ जाते हैं कौन, क्रिप्टोगैम, फैनेरोगैम, जो कि क्या है, सब किंगडम है। क्लियर है? तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। आ, तो बस यही था दोस्तों हमारा आज का लेक्चर वीडियो, हो गया हमारा टॉपिक, हमने पूरा का पूरा यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन आपको एक ही लेक्चर के अंदर कंप्लीट करा दिया है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत मजा आएगा हमारे साथ पढ़ने में और कुछ नई चीजें बायोलॉजी में आपने पढ़ी होगी। और उम्मीद करता हूं कि इसी प्रकार आप पढ़ाई अगर करोगे, ध्यान लगा के पढ़ोगे, तो बायोलॉजी आपका इतना स्ट्रांग हो जाएगा और आपको मजा आने लगेगा बायोलॉजी जैसे सब्जेक्ट में। लोग बोलते हैं ना बायोलॉजी बोरिंग होता है, कुछ बोरिंग नहीं होता है, बस इंटरेस्ट की बात होती है। और अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो बायोलॉजी में आप टॉप कर सकते हो, और वो भी कंसेप्ट के साथ। ठीक है, चलो फिर इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। अगला लेक्चर में जैसे ही हो जाएगा हमारा अगला लेक्चर आएगा तो उसमें हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से हम कोई भी जानवर या फिर प्लांट्स को नेमिंग कर सकते हैं। नेमिंग क्या होता है, सिस्टमैटिक क्लासिफिकेशन क्या होता है, या फिर जो वर्ड है जिसको हम लोग बोलते हैं नॉमेनक्लेचर वो क्या होता है, वो सभी चीज बताऊंगा। कॉमन नेम, साइंटिफिक नेम, मजा आएगा पढ़ने में, बस बने रहना हमारे साथ।
आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करना। शेयरिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत सारे लोगों को पता तक नहीं है कि इतनी बेहतरीन चीजें इलेवंथ स्टैंडर्ड की बायोलॉजी की हमारे JR Tutorials पे मिल रही है, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन, ठीक है, जरूर से शेयर करना और उनको बोलो सिर्फ एक बार वीडियो देखें, पसंद आएगा तो वीडियो को जरूर से लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है, तो जरूर से उनको बोल देना। और अगर आप लोग भी फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.